दोस्तों महिला हो या पूरुस हो वह अपले स्वास्थ को ले करके काफी जादा जागरुक होता है आज की जन्रेशन में तो यह जदा ही यह प्रशनन में है कि कहीं मेरा वजन ना बढ़ जाए तो आपके मानद में यह प्रशन ज़लू कभी नगभी आता हुगा कि मेरा मानक पैमाना बताता हूं जो कि आप अगर फॉलू करते हैं तो आप असारी समझ जाएंगे कि अच्छल में आपका वजन कितना होना चाहिए अगर या जो मानक है या लंबाई के अनुसार है कि आपकी लंबाई जितनी होगी उसी के अनुसार आप इस चार्ण को देख करके आ आप का वजन कितना मजिए जैसे कि जांपालिय में रहते हैं अगर पूरू से उसकी लंबाई जो है पांस तुट है तो उसका जो वजन होगा वह उसका वजन होगा और यह जो आपकी जो लम्बाई है तो आपका वजन जो लह है वह 48 kg से ले करके 69 kg के भीज में होना चाहिए मुझा है वहीं पर यदि 50.2 इंच की लंबाई क साहला है तो उसका वजन होगा। 55 किलोंगे पीछ में होना चाहिए। मुझनिकश का यदि 5.4 इंच तो उसका वजन 33 किलोंगे 55.20 किलोंगे पीछ में होना चाहिए। यह तो मैंने कुछ रेंडमनी बता दिया है जो आप मेरे पुछी चार्ट देख रहे हैं इस चार्ट से आप सुए में देख सकते हैं कि आप लंबाई जितनी हो वह लंबाई आप लिजिए और इस चार्ट में देख लिजिए उसी के अंसार आप अपना वजन कर सकते हैं तो मुझे मेरे कि आपको यह confusion अगर कभी होती होगी कि आपका वज़न कितना होना चाहिए तो आप इस चार्ट को मत इस चासान समझ जाएंगे तो आज दूले बसक्तना ही नमस्का दोस्तों